सो है गाइस, स्वागत आपका आप ही के यूट्यूब चैनल में, इसको Dkay में। एंड आज हम जो शेयर के बारे में बात करेंगे वह adani transmission limited. adani transmission के अंदर आज के दिन आप लोग देखोगे आपको दो ढाई परसेंट के आसपास जो है गिरावट देखने को मिल रही है, जबकि कल के दिन तो शेयर जो है अभी छः सात परसेंट के आसपास भागा था। ठीक है, आज अचानक स्टॉक में कैसी गिरावट आई? तो कल जो तेजी बनी थी एक्चुअली में उस तेजी के पीछे कोई से ठोस वजह नहीं थी, उसके पीछे सिर्फ और सिर्फ दो ही रीजन थे। एक तो आप लोग देखोगे भी इन्वेस्टर्स ने अपना जो स्टेक है वो यहाँ पर इंक्रीज किया, रिटेल इन्वेस्टर्स ने, एक तो वो अपडेट आई थी। उसके साथ एक और अपडेट जो थी वो इकतीस तारीख को इसके होने वाले बोर्ड मीटिंग को लेकर थी, जिसके अंदर जो कंपनी अपने क्वार्टर वन के जो रिजल्ट्स हैं वो डिक्लेयर करने वाली है। तो ये दो खबरें आती हुई नजर आई थी, इसी के बेस पर आप लोग देखोगे इन शेयरों में तेजी बनी। खास तौर पर आप लोग देखोगे अडानी ग्रीन एनर्जी के अंदर जो तेजी बनी थी ना, उस तेजी को देखकर बहुत सारे निवेशक जो इन शेयरों में भी कूद पड़े थे। अडानी ग्रुप के अदर शेयरों में जो ना भी अच्छी तेजी बनते नजर आई थी। बट आज आप लोग देखोगे हमें प्रॉफिट बुकिंग की वजह से ये आज ढाई परसेंट के आसपास टूटते नजर आए, आठ सौ चौदह रुपये पचानवे पैसे के भाव पर क्लोजिंग लिया है। तो चलिए जानते हैं इसके कल के क्या लेवल्स हो सकते हैं, क्या स्टॉक में फ्रेश एंट्री लेने का टाइम है या फिर जो ना अभी इकतीस जुलाई जो इसके क्वार्टर रिजल्ट्स आने हैं उसके बाद ही ट्राई करें। तो चलिए फटाफट से देखते हैं। आज जो वॉल्यूम स्टॉक में आई है थ्री पॉइंट सिक्स मिलियन यानी छत्तीस लाख के आसपास वॉल्यूम और आठ सौ चौदह पचानवे के भाव पर जो शेयर है वो क्लोजिंग लेते नजर आया ढाई परसेंट के करीब टूट कर। वहीं आप लोग देखोगे अभी बहत्तर बहत्तर के ऊपर इसका जो अभी आर जो पीई रेशियो है वो हमें देखने को मिल रहा है, जो कि अभी भी स्टॉक को ओवर वैल्यूड दर्शा रहा है। साथ में R S I M F I दोनों दोनों सिक्सटी की रेंज में है। ये एक अच्छी रेंज में ट्रेड है, ठीक है, ये एक अच्छी जो है लेवल है R S I M F I के। तो चलिए अब जानते हैं भाई इसके कल के क्या हो सकते हैं लेवल, चार्ट के ऊपर क्या कुछ इसके टारगेट्स वगैरह निकल रहे हैं, साथ में डाटा वगैरह क्या है वो देख लेते हैं पहले। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे adani transmission के अंदर आज ओपनिंग क्या थी, आठ सौ उनतालीस रुपये नब्बे, लगभग आठ सौ चालीस के आसपास स्टॉक ओपन हुआ, जबकि प्रीवियस क्लोजिंग आठ सौ चौंतीस थी। फिर हाई जो लगाया लगभग आप लोग देखोगे यही इसका हाई रहा, जो प्राइस ओपन हुआ ना वही इसका हाई रहा। उसके बाद शेयर ने टूटना स्टार्ट किया और आठ सौ पाँच तक जो शेयर वो नीचे में भी आया, ठीक है। तो स्टॉक में बड़ा फॉल हमें देखने को मिला है। इस गिरावट के चलते मार्केट प्राइस के ऊपर आप लोग देखोगे दो सौ पैंतीस क्वांटिटी आपको बाइंग के लिए लगी नजर आ रही है। कुछ खास बड़ा ऑर्डर नहीं लगा बाइंग के लिए भाई। अगर डिलीवरी पोजीशन की बात करें तो डिलीवरी भी आप लोग देखो कुछ खास नहीं उठते हैं, साढ़े इकतीस परसेंट के आसपास। तो यहाँ से कुछ खास डाटा देखने को नहीं मिला है कि स्टॉक में तड़क भड़क वाली बातें हों, लेकिन यहाँ कल के दिन फिर जो शेयर है वो आपको या तो स्टेब्लिश होते हुए नजर आएगा या फिर स्टॉक में आपको गिरावट देखने को मिल सकती है। तो चलिए जानते हैं अभी चार्ट्स के ऊपर अभी इसके आगे के सपोर्ट।
तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो हमारी कल वाली वीडियो में आपको बोला था कि स्टॉक अपने जो है आप लोग देख सकते हो अपने रेजिस्टेंस के ऊपर है। यहाँ से अगर स्टॉक ने रेजिस्टेंस को ब्रेक किया तो स्टॉक में एक अच्छी रैली बनेगी, अदरवाइज आप लोग देखोगे अपने रेजिस्टेंस से ही स्टॉक जो है वापस आ गया है प्रॉफिट बुकिंग के चलते। तो यहाँ से जो सपोर्ट है वो आप लोग देखोगे भाई आठ सौ रुपये का सपोर्ट है। अगर ये लेवल टूटा नीचे में तो फिर आप लोग देखोगे फिर से जो शेयर है साढ़े सात सौ रुपये के आसपास हमें देखने को मिल सकता है। तो ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट है जो कि आप लोग देख रहे हो आठ सौ रुपये का है। अगर ये टूटा तो साढ़े सात सौ के आसपास शेयर आएगा। यहाँ से स्टॉक अगर फिर से रिवर्स लेता है तो फिर इसका जो ऊपर में रेजिस्टेंस रहेगा वो तकरीबन आप लोग देखोगे आठ सौ पचास रुपये के आसपास का रहेगा। अगर आठ सौ पचास को ब्रेक करते हैं तो एक ब्रेकआउट माना जाएगा और फिर उसके ऊपर में शेयर के जो टारगेट रहेंगे नौ सौ साढ़े नौ सौ के आसपास जो शेयर ऊपर में उछल सकता है। तो सपोर्ट आपको देख लिया होगा, आठ सौ रुपये का सपोर्ट है। ये डटना काफ़ी ज़्यादा जरूरी है भाई, आठ सौ के नीचे में काटे तो स्टॉक से एग्जिट मारो। आई होप, और तब तक तो इसके क्वार्टर वन के रिजल्ट्स भी आ जाएंगे इकतीस तारीख को। अगर इकतीस तारीख को रिजल्ट्स आएंगे, अच्छे आएंगे तो स्टॉक में अच्छी रैली बनेगी। तो रिजल्ट्स के ऊपर भी सारा का सारा जो दामोदार है, या फिर रिजल्ट से पहले लोग निकल रहे हों बाहर की रिजल्ट अच्छे आएंगे या ना आए, ठीक है, वो भी एक अलग थिंकिंग है। अगर रिजल्ट अच्छे आए तो दोबारा से एंट्री ले लेंगे, अगर ख़राब आए तो भाई यहाँ पर लॉस ही होगा। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। And thank you for watching the video.